के नेताओं को देना तो ऐसे में जो बड़े नेता हैं मद्य प्रदेश कॉंग्रेस के उनका क्या होगा इसको लेकर बीजेपी तो चुटकी ले ही रही है लेकिन ये भी देखना होगा आखिर मद्य प्रदेश में साल 2023 में चुनाओं हैं तो ऐसे में प्रदेश कॉंग्रेस कम चलिए चर्चा करेंगे हमारे साथ कुछ खास महमान भी जुड़ गए उनका परचाए आपसे करा दे हमारे साथ कॉंग्रेस से संतोस परहार जी गीद धीर जी भाजपा से और भानु चौबे जी बरिष्ट पत्रकार आप तीनों महमानों का बहुत स्वागत है पानु चौबे जी सवाल आप से ही खड़के के इस बयान के क्या मायने निकाले जाएं कि पचास फी सदी जो अब पद हैं कॉंग्रेस के वो आरक्षित हैं पचास से कम उमर वालों के लिए तो क्या ये माना जाए कि अभी वाओं की भागिदारी नहीं थी तो अब जादा भा देखिए पहला तो ये है कि क्या मलिकार जुन खड़के साब जो कह रहे हैं वो कर पाएंगे क्या वहां उनकी पसंद ना पसंद और गांदी परवार की पसंद में टक्रहाट नहीं होगी बहुत से सवाल हैं हो सकता है कि जो किंडिडेट ये सुजाएंगे वो उनको पसंद तो उम्र का सवाल हो वो कहें कि कि उम्र नहीं साब हमारी पसंद अभी ये समस्या देखी जाए तो ये बात कहें से आगे बढ़ेगी दूसरा जो हिस्सा में देखता हूँ इसमें कि पचास परसेंट का मारजीन इसलिए रख दिया गया कि जिनने संतुष्ट करना है बुज कर पाएंगे क्या क्योंकि बीजेपी ने 75 का फर्मूला लगाया था उसमें भी देखी है बहुत कयास निकल गए और उसके बाद बहुत से गुंजाईश है आ गई उसमें तो अभी मुश्किल लगता है कि वो जो कह रहा है वो कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे या नहीं क पाएंगे इस पर तो संसाय है क्योंकि जो कॉंगरिस में कहा जाता है या राजनितिक दलों में कहा जाता उसको अमल में लाने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत होती और सक्त डिसीजन की अब कितने ले पाएंगे ये तो वक्त पताएगा जी संतो परिहार जी सहमत हैं कि ऐस होने वाला है निश्चित तोर पे जो युआओ को प्रतिरियूत मिलेंगा पूरे देश के अंदर दिखेगा और मांने कख़गे जिने जो बोला है तो अज़ेग्जम कोई भी रहा है अब जो बना युवाओं की भागेदारी मंद्धादेश में कैसे देखेंगे आप देखें बुजर्गों के हाथ में पूरी कॉंडेश की कमान है मंद्रदेश में तो आप दूगी नहीं आहँ चाहें तो जानते ही हों यहां लेकिन अब यहां 그러니까 आगे अग्रेम पंक्ती में युवाओ को आने की कितनी जिम्मेदारी देखते हैं युवाओ को備 भी जिम्मेदारी मिली माननी कमलनाच जी के नेतेरोत में अब क्या बुजर्गों कोकमान मिलेगी ऐसा होगा क्या ने किमान मिलेगी मैं नहीं मत्रम समझा नहीं हुआ को मौके मिले तो आप क्या योवार टॉप लीडरसिप में रहेंगे और बुजरुग सलायकार मंडल में था लीडरसिप वाली कोई बात हैं नहीं अभी तो मानिकमल नाजी कि नेतवत्व पूरे मद्द्वर्द देस या यह के लहें होगा है कि माननी कम नाजी के नेतवत्व में चुना होगा उसके अंदर कमुन नाजी मखमंत्री बनेंगे इसमेह कहुं सठी दोड़ी है लेकिन 50 पी सदी जो आरक्षित पड़ होंगे वहाँ के वो कौन से होंगे सेकंड लाइन के थैड लाइन के पचास साइड लाइन थोड़ी कहा जाता सा 50 पी सदी भागी दारी की जो आप बात कर रहा हैं तो भागी दारी में मंत्री मंडल है कई चीज़े रहती हैं उसके अंदर भागी दारी रहेगी अभी तो कहीं कोई बाती नहीं ना इसके अंदर नहीं उन्होंने बयान में नहीं कहा ना कि आरक्षित किये जाएंगी तो आरक्षित से मतलब बिलकुल अब समझते हैं आपके पचास पी सदी दे नहीं हैं वहाँ को पचास पी सदी बागी दारी रहेगी ना वो तो बोली रहे हैं वो तो उसके अंदर कोई बाती नहीं जो बोला उसके अंदर पूरी सथा सही होगा बागी दारी का मतलब ये थोड़ी बागी दारी का मतलब सब जगे रहता ना मेहन जी बागी दारी का मतलब थोड़ी रहता है कि सब को एक अद्दश्ची बना दो सब कर दो तो इस तो भागी दारी युआओ को भागी दारी मिलेगी पूरे देश के अंदर एक नया वो होगा जो उनने भूसना करी उस इसाब से होगा आने माले समय में दिखे है कांग्रेस में गिद्दीर जी क्या लगता है कि इस पर अमल करेगी कांग्रेस क्योंकि आपने भी 75 का फॉर्मूला दिया था जैसा भानु चौबे जी ने बताया लेकिन उसको अमल में लाने के लिए लगता नहीं है कि वो पूरा हो पाया बारती जनता पाटी जो कहती है वो करती है और निश्चित रूप से जो हमने कहा था को कटर दिखाया है क्योंकि हमने ये कहा था कि जो हमारे वरिट लोग है उनके मार्दर्शन के अंसर जब युवाँ को भी लेगेंगे लेकिन यहां तक के कॉंग्रेस की बात आती है नखिपड़े स्वेयर हैं कि बात करी जा चाहरे जे लेकिन कहीं ना काई उनके नाम सुनते से सी डर एक निकल गई वहांसे तो अगर हो जाता है तो अच्छी बात है क्योंकि युगाओं को भी अक्सर मिलेगा मैंसे कं豪 ऐसमे कारे कर्तां को ताकाल पड़ा हुआ है कि कारे करता आए कही न कहीं उसके अलावा फिर सेकंड लाइन का या ऐसा लगेगा कि कुछ ऐसी जिम्मेदारियों का डिस्ट्रिबियूशन हुआ है तो वो सिर्फ नेता पुत्रों तक सीमित रहेंगी या बास्तों में जमीनी कार करता हो तक भी ये पहुँचेगी लाइन देखिए बहात यहीं से अभी इस बयान से आप पकड़ लीजिए शुरू हो गई कि सब बातों में गुंजाईश देखी जा रही है कि कहां एड़्जस्मेंट हो सकता है मंत्री मंडल भी हो सकता है संगेशन भी हो सकता है कार्यकता भी हो सकते हैं भागी दारी हर जगे देखी जा सकती है अगर युवाओं का मौका देने की बात होती तो नेतरत वा खड़गे जी का समर्थन करने के बिजाए थरूर जी का समर्थन करता तो युवा नेतरत वाता कांग्रेस में राहुल जी भी तियार होना चाहिए थे उसके लिए और अगर नहीं है असी बरस के खड़के जी को चुना गया है और ये कहा गया कि साब उनको नेतरत का परोक्ष समर्थन है तो फिर ये तो उधारण हर जगे रखा जाएगा सामने साब दिक्कत होगी सुल जाने में बाते है मद्द प्रदेश के लियास से हम देखें बानु चौबे जी तो इसमें जो सेकंड लाइन के नेता है जो कहीं कहीं ऐसे बयानवाजी करते हमें दिखें चाहे वो बिधानसभा का पटल हो सड़क हो या फिर पी सी सी कारियाला हो वहाँ पर ये लाइन जरूर समझ में आई कि ये जग्यासू हैं कि इनको भी कोई महत्तपूर जिम्मेदारी में रखा जाए या फिर लगता था कि कुछ आंगे आके युवा बनना चाहते हैं और बड़े जो नेता हैं वो निश्चे तोर से अपने पुत्रों को तो चाहेंगे ही कि वो चमकें यहां पर मद्रदेश में जो पटल पर कॉंग्रेस के तो इसमें सब गुणा भाग जोड तोर लगा के अब युवाओं की बारी है तो किन युवाओं की बारी देखते हैं किन की संभावनाएं ज़्यादा प्रवल लगती हैं आपको तो जैसा आपने कहा के नेता पुत्रों की प्राथ्मिक्ता तो आप तक रहती आईए है और मैंनी समझता के आगे वो कतम हो सकेगी तो इसका लाव अगर पहले बटेगा तो किसी ना किसी के पुत्र को भाई को मिलने की बात आईगी और वैसे जीतू पटवारी जी कारिकारियत जक्ष्य तक गए हैं तो इस तरह के उधारण मिलेंगे लेकिन ये फॉर्मूला इसी पहरदर्शिता से लागू होगा इस बारे में मुझे संक्षए जो खड़गे जी ने कहा है उस फॉर्मूले को लेकर या उनके बयान को लेकर संसा इसलिए भी है क्योंकि वो खुद असी पार हैं तो लगता नहीं है कि इतना जल्दी कुछ चीजें अमल में आएंगी बदलाओ के यदि हम बात करें बानु चौबे जी तो खड़गे जी के बनने के बाद बहुत सारी संभावनाय देखी जा रही थी मद्द प्रदेश में भी और तमाम सारे राज्जियों में अब बदलाओ के संक्यत खड़गे इस तरीके से दे रहे हैं या फिर यवाओं के माध्यम से वो चायते हैं कि जो अध्यक्ष हैं या जिनका कारकार ठीक नहीं रहा उनको थोड़ा चेंज करें जीचिए रूप से चुनाओं में एक साल का समय बचा है और आम तोर पे इतने कम समय में कोई बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहेगा तो टेस्टेड लोग अन्भवी लोग या जो लोग काम चलाते आ रहे हैं जिनके रिकॉर्ड पे हैं चीजें वही लोग सामने आएंगे मुझे नहीं लगता है कोई अमूल जूल पर्वत्तन हो जागा खड़ गे जी के फार्मूले से अगे तो अभी ये अगले विधान सबस्वा चुनाओं तक की बात हो रही होगी तो हो सकता है बहुत चीजें लगता होगा एक साल तो अभी सम्भावना आए नहीं है कम से कमोन राज्जियों में तो नहीं है जहां पर संतोस परहार जी लगता है मद्र प्रदेश में कुछ बदलाओं के संकेत हैं क्यों आपने तो कह दिया है कि ठीक है कमलना जी के नित्रत में और कुछ जिम्मेदारियां परवर्तन होंगी क्योंकि देखिए अभी हाली में तो प्रदेश प्रभारी तो बदल ही दिये गए है बाकी नेसा लगे हुए हैं पूरे बूतï बूस से लेके मंड़ लंग से लेके पूरे विधांचाव हैं चैफर में कौर्ज प्रभार को पुरे तेश के नर्ण देर रहा है मुख मंतली को रोज मुटिंग करनी पड़ रही है गड़ों के बारबारें बारबन रदेश दे रहे हैं, अधिकारी वर्क कोई पालन नी कर रहे हैं, पुरी के तरीके से ब्रश्टाचार में डुबा हुआ प्रदेश क्राइम की हालत जीरो, मतलब ऐसी इस्तिती हो गई कि रोज महिलाओं से भलतकार हो रहा है, तो बहुत सी सम बारबन रदेश के बारबन रदेश के रहे हैं, तो यह पुरी जनता को भी दिफरा है, पुरी चरह प्राइमा हुआ है, तो आने वाले समय जनता भी इसका जबाब देगी और अभी इस सब भी इखनी रहे हैं. आर्टी जनता पारटी की सरकार में आपने गिना दी हैं, पूरी दरजन भर से जादा बता दी हैं आपने, लेकिन कॉंगरिस में सब ठीक चल रहा है, लगता है कि सारे बड़े नेता एक मंच पर बैठते होंगे? देखिए, बड़े नेता एक मंच पर बैठते हैं, पूरी तरीके से काम कर रहा हैं, वो सब जगे दिख रहा है आपको, जो चुराया हुआ जनादेर, कद्दारों से लिया हुआ जनादेर, जनादेर पुड़ी चले गाता, समय आ गया है, वो भी जनता जबाग के लिए माननी है, अजर सिंग जी खुझी बेटे हुए थे, गमलनाज जी के मीटिंग में, वहां तो उन्हों ने ये कहा ना, कि ऐसे बैठते हैं, एक दो एक दो करके, लेकिन जितने दिगज सारे नेता हैं, जैसे एक मन्थन चिंतन होता ना, कि सारे लोग पहुंच जाते हैं, जै के जो है, गुझेन में, कारीडोर में, ये से मद्ब पर देश के मुर्फंद्री का अफमान हुआ, ये पूरे देश के देखा लाई, अब आप उसके अंदर हमें क्या बताना है, हमें किसी की सीख की थोड़ी जरुते हैं, अब सारे नेता लगे हुए पूरे मद्ब पर दे का डिसेंटलाइजेशन या डिस्ट्रिबूशन किया जाए, कि सब को ऐसी ऐसी जिम्मेदारी दे दी जाएं दो हजार तेईस के लिए, बदलाओ फिर दो हजार तेईस के बाद देखेंगे, ऐसा? सब को जिम्मेदारी है, सब को जिताने की जिम्मेदारी है, गानी चोपाल में पूरे तेईस यार पंचाइतों में जाके जो हर जगे कारकम चल रहा हैं, एक्टर मंडलम से लेके, देखिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, विपक्स की हमारी जिम्मेदारी है को जनता की पूरी तरीके से कर रहे हैं और यह जो प्रष्टाचार का जो अम्मार प्रदेश में लगा हुआ है इसके अंदर विपक्ष की हमाई जुम्मेदारी की जन्ता को बताएं और उसमें कर रहे हैं विजली की चोरी से लेके सारी चीजे जो है मैं जी किसी से कोई छुपा नहीं बड़े नेताओं के बयान इस से इतर हैं चाहे वो लचमन सींग हो अजय सींग हो या फिर खुद कमलनात के ट्वीट हो या और फिर अनेताओं के हो इन सब को कैसे देखेंगे क्या बास्तों मैं हाई कमान इसको नजर अंदाज करेगा या यह लगेगा कि चलिए सब को पर पिछले चुनाओं में कांग्रेस में मैदान भी पकड़ा था, बता भी दिया था कि हम जीत सकते हैं, जीते भी थे, लेकिन उसके बाद जो हाथसा हुआ, सिंधिया हाथसा, उसके बाद ये पहला विधान सबा चुनाओं होगा जिसमें जवाब देना है, सिंधिया गुट कैसे चला गया, इतने सारे लोग कैसे चले गए, पार्टी रातों आत तूट के विखर के से गई, ये सब सवाल अब खड़े होंगे, और इन परिस्तितियों में नौजवानों के हाथ दे के, और कोई बड़ा जोखिम लेने का इरादा कांग्रेस करेगी, उसके रेकॉर्ड को देख के ऐसा लगता नहीं है, कि इतना बड़ा जोखिम वो लेगी अभी इस वकत है, एक साल के ताइम में, ऐसा संभव नहीं है साब, जोखिम लेगी, गीदीर जी, एक बात और कही है, मलिकार जुन खड़गे ने अपने बयान में, कि जाती बात और लोक तंत्र को कायम रखने के लिए, या थोड़ा सा कहें के मजबूत करने के लिए, ये जाती बात को अलग करना है, लोक तंत्र और समाज बात को मजबूत करना है, ये तीन बात है, उन्होंने बहुत प्रावर्टी से कही है, तो बास्तों में, ये संभव है कि राजनेतिक दलों से जाती बात खत्म हो जाएगा? खत्म हो और अभी जो है इनको हिंदू दियाना जाते हैं भी उजयन में भारत तोड़ो यात्रा आ रही है तो कॉंग्रेस का आचरन जो है ये चाहे मलीका अर्जुन जी हो चाहे राहुल गांडी जी हो चाहे इनका कॉंग्रेस का कोई कारे करता हो क्योंकि मांसिक्ता उपर से चली आ रही है इसकी स्टाफना जो है कॉंग्रेस पार्टी की वो हैयूं के द्वारा की गई थी जो कि ग्रेटिश विक्ति था तो इनकी जो विचारधारा है वो राष्टवादी कभी हो इनी सकती और जब राष्टवादी विचारधा है नहीं तो इस तरफ पोड़ने की लिए जरूरी है संग्ठन में या फिर ये खत्म होगा जो योग होगा उसको पद मिलेगा फिर वो चाहे किसी भी जाती का हो ये राजनेतिक दलों में आएगा कुछ नया ट्रेंड देखि भारती जनता पाटी जो है सबका साथ सबके विकास की बात करती है हम सबको जोड़ के बात करते हैं हम सबके विकास की बात करते हैं लेकिं कंग्रेस में आफको बटाया ना यहां पर फोड़ो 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 की राजनीथी करते हैं कि इसको भी तोड़ो फोड़ो उसको बरगला लो अकर में क्या होता है कि काॉंद डुटagen जोता के सामने आशू flavors कि और को आइना देखने की जरूरत है जब कि दूसरे जाजनितिक दलों की बात करें तो मैं नहीं कह सकता लेकिन भारती जनता पार्टी में इस प्रकार की पद्दित ही नहीं है वह सुरक्टित माना जाता है क्यूंकि राश्टित के लिए कारे करता है उसको अपने आप में देखते हैं यह सब फानु चौबे जी एक लाइन फिर यह भी है कि लोकतंत्र और समाज बात को मजबूत करने की दिसा में भी कॉंग्रेस बढ़ेगी और जाती बात को खत्म करने की दिसा में देखे महिन जी यह बाज़िपा के प्रवक्ता जो भी के रहे हैं यह कॉंग्रेस प्रवक्ता जो भी के रहे हैं हम और आप जो फिल्ड में और आकबार के दफतरों में काम करते रहे हैं आज तक पिछले चुनाू तक हमने ये देखा है किस इलाके में किस जाती के वोटों की संख्या कितनी है इस पर से कंडिडेट सुना जाता है और ये कंडिडेट सामने आते हैं कई जगे जीते भी हैं कई जगे हारते भी हैं वह बात अलग है लेकिन जाती वाद राजनीती से खतम हो जाएगा या अगर कोई कहता है तो वह मानने की कोई गुंजाइश नहीं है बिल्कुल मानने की कहीं भी गुंजाइश नहीं है तंदोस परिहार जी मानेंगे आप इस बात को करेगी कॉंग्रेस इस दिस बात में चल रहा है बिल्कुल इसकी मैं निंदा करता हूं यह से लोग को आप प्रवक्ता बैठाएंगे तो यह ठीक नहीं है मैं दिवेट को पाइसकार करता हूं अरे आप पहले जवाब तो दे दीजिए आपको उन्होंने बोला तो आप भी जवाब दे दीजिए ना अब इनको ऐसा लगता है कि जो प्रवक्ता बैठते हैं वो कैसे जवाब देंगे भाई आप जवाब दीजिए आपने ततकाल बोल दिया खेर ठीक है वानुचोवे जी देखिए ऐसंतोस पर्यार जी बन नाराज हो गए है नहीं साब बातचीत करने बैठे हैं तो सब बातचीत होनी चाहिए आप सवाल करिए जवाब दीजिए दोनों सुझदा आपके पास यहां दिखा रहे हैं आपके डिवेट छोड़ना नहीं चाहिए यह ठीक नहीं है चलिए खेर आप तीनों महमान हमारे साथ इस महत्पूर्ण बहस में सामिल हुए बहुत बहुत सुक्रिया आपका तो भानुचवबे जी सुक्रिया गीधिर जी सुक्रिया संतोस पर्यार जी आपका भी सुक्रिया तो अब क्या MP में चलेगा खड़गे का 50-50 फार्मूला य है क्योंकि जैसे ही खड़गे ने कॉंग्रेस के अध्यक्ष पत की सपतली उन्होंने कहा कि 50 फी सदी जो पत हैं या जो डिस्टिब्यूशन होगा कॉंग्रेस के इंटर्नल संग्ठन में उसमें उनको आरक्षित किये जाएंगे तो अब ये सवाल भी है और ये देखना भी होगा कि आखिर मद्द पर्देश में इस से योः फौर्मूले का कितना असर होता है और बांकी के राजियों में क्या बास्तों में योभाओं को कमान मिलेगी कंग्रेस में या फर बुझरगों के सानीट में योभाओं को कच और मौके दिये जाएंगे जैसा संदोस परहार ने बताया तो DNA एजेंडा में फिला लितना ही देखेंगे बक्त के साथ कॉंग्रेस के बदलाओ को भी नमस्कार शेहर से दूल एक पूरा शेहर है गोल्डन माईल और भोपाल इंडार एक्सप्रेस हाइवे पर इसी गोल्डन माईल में है आपकी आने वानी सरीन लाफ की टेस्टिनेशन ग्रीन वाली स्टुडियो अपार्टमेंट नहां है लश्ट ग्रीन अन्वार्मेंट के साथ स्विमिंग पूल्स, सिट आउट्स, स्पोर्टिंग एरियास जैसे मॉडरन लाइस्टाइल को सूट करने वाले साई अमिनिटीज पूल्स, बूख यूर्स तुडियो अपार्मेंट अपार्मेंट आउट्स देखो अभुष हाली आई है अम सब का आमान पडाने गर में बेटी आई है मध्य प्रदेश में 2 नवंबर को मुख्य मंत्री श्री शिवरा सिंग चौहान के नेतरत्व में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 में लाडली बालिकाओं को उच्च शिक्षा के लिए प्रोचसाहान राशी वित्रन कारिकरं आयोजित किया जा रहा है सशक्त बेटियां समरिध मध्य प्रदेश कुछ पैसे इसरे कुछ पैसे इसरे इकटा करके कोशिश करते हैं तब तक तो आप स्वयम सहायता समू है लेकिन मैं देखता हूँ आपके पुर्शार्थ के कारण आपके संकल्प के कारण देखते ही देखते इस स्वयम सहायता समू राष्ट्र सहायता समू बन जाते हैं और इसलिए कल आप स्वयम सहायता समू होंगे लेकिन आज आप राष्ट्र सहायता समू बन चुके हैं राष्ट्र की सहायता कर रहे हैं हर गर पाइप से जल पहुंचाने के इस अभ्यान में सिर्फ तीन वर्षों में सात करोड नए पानी के कनेक्शन दिये जा चुके हैं इन में से मद्ध प्रदेश में भी 40 लाग परिवारों को नल से जल पहुंचाया जा चुका है और जहां जहां नल से जल पहुंच रहा है वहां माताएं बैने डबल इंजिन की सरकार को बहुत आशिरवाद देती है मैं इस सफल अभियान का सबसे अधिक सरे मेरे देश की माताओ बेहनों को आपको देता तर आप इस वताग है कि जिलहन सबाद द्यक्ष की कुर्सी आप समया लेंगे उसी कुर्सी बे आसीन होने की इच्ट है तो क्या मानते हैं कि अब जब राष्टी इस तर पर नए अधियक्स की तलास है इस फॉर्मूले पर भी विचार करना चाहिए अगर आपकी टीम के सजय से अगर दोरे पर निकले हैं तो वो एजेंडा क्या है पीजिपी का अप्नों की सबसे पहला काम और बड़ा मेहत्पूं काम है मद्दाता सुची नीचे के कारिकरता प्रदेश तक पर प्रदेश का धिनली था ज्यादा कम को और पड़ी पोने था प्रदेश का नाम और निशान मिट जाएगा क्या भाजपा चो कारिसे लिए उससे भटक नहीं है देखें पीडी के साथ परिवर्तन आता है साथ ही सर मोधी के गुजरात के सेर है वह मत्यवर्देश भूल जाए सुप्रीम कोड़ में मामला चल रहा है जोत्रा जित की संके करता तो भागेदारी नजर तो नहीं आई यह भारती जंतापाटी के कारेकरता ने काम किया सरकार के प्रवक्ता के तौर कभी कोई चौनोती आती है सा अगनोत्री जीसे जिसके मित ने उसे किस बात की थे कमलनाथ कहते हैं कि 2023 में तो सरकार हम बनाएंगी कमलनाथ जी पहले प्रेस को निकला है कि कॉंग्रेस को खुजली हो गई है तो राकेश जी मैं आपको बता हूँ यह कॉंग्रेस मेरे उपर केपड़िस है क्योंकि जब मेरा नाम आता है कॉंग्रेस को खुजली आती है सबाल दर सबाल एडिटर इनचीफ राकेश अगनी हुतरी कुछ पैसे इधर से कुछ पैसे इधर से इखटा करके कोशिश करते हैं तब तक तो आप स्वयम सहायता समू है लेकिन मैं देखता हूँ आपके पुर्शार्थ के कारण आपके संकल्प के कारण देखते ही देखते इस स्वयम सहायता समू राष्ट्र सहायता समू बन जाते हैं और इसलिए कल आप स्वयम सहायता समू होंगे लेकिन आज आप राष्ट्र सहायता समू बन चुके हैं राष्ट्र की सहायता कर रहे हैं हर गर पाइप से जल पहुंचाने के इस अभ्यान में सिर्फ तीन वर्षों में साथ करोड़